RAIPUR में इन दिनों ऑटो चालक आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, जहां उनके लिए शहर में एक ही LPG डिपो है, तो वहीं अब उन्हें सिर्फ ना सुनना पड़ रहा है। ऐसे में अब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने भी उन्हें सिलेंडर देने से मना कर दिया है और सिलेंडर हानिकारक है इस बात का हवाला देते हुए उन्हें वापस भेज दिया गया, जिसके बाद ऑटो चालक भारी तादाद में घड़ी चौक से तेलीबांधा थाने पहुंचे। इस दौरान ऑटो चालकों ने TCP 24 team से अपनी समस्या बताई।
हमारी भी जितनी गाड़ियां गैस की गाड़ियां हैं, अपन जो फाइनेंसर से लिए हैं, अपन तो शोरूम वाले को भी नहीं जानते हैं। फाइनेंसर हमारी गाड़ी वापस ले, हमारा पैसा वापस कर दे। वैसे ही तो कर्ज में है, 4-4, 6-6 महीना का हमारे ऊपर कर्जा बकाया है, तो उसको भी निरस्त किया जाए या फिर गाड़ी लिया जाए।
सर, गाड़ी रोड पे खड़ी करने से
हम लोग फिर देख के हमारा रोजी रोटी फिर दूसरा कुछ करेंगे।
आज नहीं तो कल बोलता, आज बोलता 25।
आज राजधानी रायपुर में जिस तरह से आप देख सकते हैं किस तरीके से ऑटो की लगातार भीड़ दिखाई दे रही है आपको। ऑटो चालक जो है वो रोड पर आ गए हैं। उनका कहना है कि उन्हें gas cylinder नहीं मिल रहा है। LPG में जो उनकी गाड़ियां चलती थी उसमें अब रोक लगा दी गई है। एक ही डिपो है जहां से इन्हें LPG cylinder मिलता था, वो है लोधीपारा का। वहां से इन्हें एक नोटिस मिल गया, कहा गया कि ये खतरनाक है और ये gas cylinder उपयोगी नहीं है, इसलिए आपको इसको नहीं दिया जाएगा। लॉकडाउन की मार झेलते हुए लंबे समय से कर्जे में फंसे हुए ऑटो चालक का ये कहना है कि अब हम गुस्से में हैं और अगर ऐसा है तो अगर सिलेंडर नहीं देना था तो गाड़ियाँ खरीदवाई क्यों, और गाड़ियाँ खरीदवाई तो पहले ये क्यों नहीं बताया गया कि बाद में हम सिलेंडर नहीं देंगे। अब एक नोटिस थमाने के बाद उनके सर पर एक बड़ा अंबार टूट पड़ा है जिससे वो परेशान में। आइए बात करते हैं कि आखिर देखते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। आप लोग यहाँ आज आए हैं घड़ी चौक में, पहले आप लोग थे, फिर यहाँ तेलीबांधा थाना पहुँचे, आखिर किस कारण से आप लोग यहाँ आए?
हमारा प्रॉब्लम ये है कि सर अचानक हम लोग गैस लेने के लिए गए तो ऑटो गैस पंप वाला बोलता है कि आज से हमारा गैस नहीं मिलेगा, तुमको गैस नहीं मिलेगा क्योंकि गैस खतरनाक है। अब गैस सब बंद कर दिए। अभी किसी भी गाड़ी में, किसी की भी गाड़ी में गैस नहीं है। अगर खतरनाक था तो पासिंग क्यों किए गाड़ी, गाड़ी को अलॉट क्यों किए? अगर गाड़ी को दिए हो, हम लोगों ने पैसा घर बेच के, क्या बेच के, सब बेच के, हम लोगों ने डीजल की गाड़ियाँ बेच के हम लोगों ने गैस की गाड़ियाँ खरीदी। गैस की गाड़ी किसी की गाड़ी भाड़े पे है, कोई किराए पे चला रहा है, कोई कर्जे पे चला रहा है। पहले ही लॉकडाउन में हमारे 30-40 हजार रुपया हर एक गाड़ी वाले के ऊपर 30-40 हजार रुपया कर्जा आज लॉकडाउन में लगा हुआ है, क्योंकि 6 महीने की किस्तें नहीं पटाई।
पेट्रोल पंप जो एक डिपो बताया जा रहा है, सिर्फ एक ही डिपो है।
हाँ, एक ही डिपो है सर। हम लोग को कम से कम 4 चाहिए।
उसमें क्या बोला गया आप लोग?
वो तो साफ मना कर दिया सर।
वो डिपो पहले गाड़ियाँ तो चले आपकी, पहले ये बताइए कि आपको डिपो से कहा क्या गया?
वहाँ ये कहा गया है कि मतलब अब नहीं मिल पाएगा, अब इससे खतरा है।
ऊपर से नहीं आ रहा है सर, इसके लिए जो है तो अब गैस नहीं मिलेगी। आप लोग क्या करें, इंडियन ऑयल जाओ।
उन्होंने इंडियन ऑयल ने नोटिस दे दी है कि बोले LPG में खतरा है, अब आज के बाद आप लोगों को गैस नहीं मिल पाएगा, जो करना है आपको इंडियन ऑयल जाओ, यहाँ जाओ, जो करना है वहाँ करो। हाँ, अगर हमको LPG का गैस अगर क्या बोलते हैं आप लोग को नहीं देना था तो पहले LPG अलाउ क्यों किए? और कर रहे हैं तो ठीक है, एक जगह पंप है, हम लोग कितना मशक्कत कैसे हम अगर क्या बोलते देवपुरी में रहेंगे तो गैस डलाने जाएंगे, लोधीपारा माना में रहेंगे तो गैस डलाने जाएंगे, टाटीबंध में तो गैस डलाने जाएंगे, जाहिर है। लेकिन अभी इसको अगर जब अलाउ किए थे तो फिर बंद क्यों किए? या तो पहले ही नहीं निकालना था, LPG को नहीं करना था।
एक तरीके से आप देख रहे हैं किस तरीके से <clears throat> ऑटो संचालक सबसे ज़्यादा परेशान है, इन्हें गैस नहीं मिल रही है।
करेंगे हम सब गाड़ियाँ फाइनेंस में, अभी नई नई गाड़ियाँ पूरी
फाइनेंस में लॉकडाउन के पहले गाड़ियां खरीदी थी ताकि LPG में कम दामों में चला सकेंगे, मगर अब लॉकडाउन के बाद जब धीरे धीरे बाज़ार खुल रहा है, लोग सड़क पे आ रहे हैं, सारे परिवहन के रास्ते खुल रहे हैं, तो अब ऐसे में इन्हें सिलेंडर नहीं दिया जा रहा है, LPG gas नहीं दिया जा रहा है, जिससे इनकी गाड़ियाँ चलती थी, जिससे एक तरीके से इनके ऊपर एक भार आ गया है। अब देखना ये होगा कि प्रशासन इनके लिए क्या मुहिम करता है या प्रशासन इनके लिए क्या नए कदम उठाता है ताकि इन्हें राहत मिल सके। कैमरामैन अरुण साथ TCP 24 के लिए स्नेहिल सराफ, RAIPUR.